Quick IAS, compose your dream.
Hello दोस्तों, quickias में आपका स्वागत है। ये वीडियो bihar special history का जो 70 बीपीएससी में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, बिहार में जनजातीय विद्रोह, इसका हम लोग एमसीक्यू करेंगे, क्योंकि मैंने बिहार में जनजातीय विद्रोह का मैंने वीडियो पहले ही आपको प्रोवाइड करा दिया है और सारे जनजातीय विद्रोह के बारे में मैंने पूरी थ्योरी आपको बता दी है। आप इस वीडियो को आप देख सकते हैं जा करके हमारे प्ले लिस्ट पे ये आपको उपलब्ध है और इसका लिंक वीडियो का भी मैं आपके डिस्क्रिप्शन में इसमें डाल दूंगा। आप वहां से जाके थ्योरी और यहां से एमसीक्यू देख सकते हैं। तो जिस टॉपिक को मैं पढ़ाऊंगा उसका एमसीक्यू क्वेश्चन भी मैं साथ में कराता चलूंगा कि जिससे आपके टॉपिक जो है अच्छे से क्लियर हो जाए और आपके क्वेश्चन एग्जाम में आए तो गलत ना होने पाए। तो क्योंकि जो बीपीएससी का पेपर है, सीट बहुत ज़्यादा है, अवसर आपके लिए बहुत ज़्यादा है, तो आप लोग उसका पूरा जो है अच्छे से फोकस के तैयारी कीजिए और हम जो है आपके साथ बिल्कुल लगे हुए हैं और पूरा हर टॉपिक का मैं आपको वीडियो और साथ में उसका एमसीक्यू और थ्योरी मैं आप दोनों को बताऊंगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। हम लोग शुरू करते हैं सीधे लेसन की ओर और क्वेश्चन देखेंगे। इस, इसको हम सारे क्वेश्चन एमसीक्यू के रूप में देखना है, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, पटना वहाबी आंदोलन का प्रमुख केंद्र था। तो पटना जो है वहाबी आंदोलन का प्रमुख केंद्र था, कब से कब के बीच में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो याद रखना ये जो है 1822 से लेके 1868 तक जो है ये टोटल जो है 46 ईयर तक जो है, याद रखना ये जो है वहाबी आंदोलन का प्रमुख केंद्र कौन था, पटना था। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कितने वर्षों तक रहा है, तो 46 वर्षों तक रहा है, कब से कब रहा है ये भी पूछा जा सकता है। तो आपको इसको बहुत अच्छे से याद रखना। और यही एक ऐसा जो आंदोलन था जो इस्लाम धर्म से संबंधित था और जो बहुत संगठित आंदोलन था पूरे भारत में, इसको भी आपको अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सीरत ई मुस्तकुम, रिसाल ई जिहाद और रिसाला ई हिजरत, ये पुस्तकाएं किस से किस आ, मतलब कि विद्रोह या आंदोलन से संबंधित रही हैं? ये वहाबी आंदोलन से संबंधित हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, वहाबी आंदोलन के जो प्रेरणा थे, जनक थे सैयद अहमद के साथ अफगानिस्तान की यात्रा पर पटना के कौन सा वहाबी नेता साथ गए थे? तो कौन गए थे उनके साथ में? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा, इनायत अली और विलायत अली, ये दोनों लोग गए थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर ने पटना के किस वहाबी नेता को अभिभाषण करने के लिए आमंत्रित किया था? ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। तो विलायत अली को उन्होंने बुलाया था अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर ने। तो ये पटना में रहते थे और पटना ही वहाबी आंदोलन का प्रमुख केंद्र था। तो विलायत अली को बुलाया था दिल्ली भाषण के लिए। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, बिहार में स्वतंत्रता संग्राम में किस आंदोलन का महत्वपूर्ण स्थान है? तो बिहार में स्वतंत्रता संग्राम में देखा जाए सबसे महत्वपूर्ण स्थान किसका है, वहाबी आंदोलन का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका, भारत में वहाबी आंदोलन आरंभ किया था किसने? तो जो है भारत में किसने किया था? सैयद अहमद शहीद या सैयद अहमद बरेलवी ने किया था, या रायबरेली के रहने वाले थे, इन्होंने ही किया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वहाबी आंदोलन का उद्देश्य क्या था? तो सामाजिक और धार्मिक सुधार करना, बिल्कुल सही। मुस्लिमों पर पड़ने वाले पाश्चात्य प्रभावों का विरोध करना, जो पश्चिमी सभ्यता है वो इस्लाम धर्म से पर ना पड़ने पाए, इस्लाम धर्म से दूर रहे, इसीलिए जो है वहाबी आंदोलन का उद्देश्य उसको शामिल किया गया। और भारत में ब्रिटिश सत्ता की समाप्ति, ये भी इनका उद्देश्य था, तीनों उद्देश्य था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा। वहाबी आंदोलन का उद्देश्य इसमें सभी था। नेक्स्ट आपका, वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र कौन था? तो ये पटना था, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है और पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आपका, भारत में वहाबी आंदोलन के प्रवर्तक सैयद अहमद जो है पटना कब आए थे? ये पटना कब गए थे? क्योंकि इन्होंने पूरे भारत में जो है वहाबी आंदोलन शुरू किया था, लेकिन ये पटना कब गए थे? तो ये 1921 में गए थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको याद रखना। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वो पटना जब केंद्र बनाया गया तो कब गए थे? तो 1921 में गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पटना में वहाबी आंदोलन के मुख्य नेता कौन थे? पूरे भारत के कौन थे? सैयद अहमद बरेलवी थे। लेकिन पटना में वहाबी आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो वहाँ उसके नेता कौन थे? विलायत अली और इनायत अली थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये पूछा जा सकता है आप लोगों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बिहार के वहाबी नेताओं में आजीवन कारावास की सजा निम्नलिखित में से किसे मिली थी? तो इसका आंसर ए हो जाएगा, अहमदुल्ला को मिली थी। अहमदुल्ला को पहले फांसी की सजा हुई थी, लेकिन बाद में जो है इनको फांसी सजा दे दी गई थी कि घोषित हो गया था कि इनको फांसी की सजा दी जाएगी, लेकिन हाई कोर्ट ने इनकी सजा को आजीवन कारावास में बदल दिया गया था। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आपका, पटना में अंतिम मुख्य वहाबी नेता कौन थे? तो पहले कौन थे, अंतिम कौन थे, सब क्वेश्चन पूछा जाता है। तो अंतिम कौन थे? तो याद रखना अहमदुल्ला ही थे। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विलायत अली की मृत्यु के उपरांत वहाबी आंदोलन का प्रमुख नेता कौन बना? तो उनके बाद कौन बना? तो इनायत अली बने थे। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। तो जो भी विद्रोह होगा उन विद्रोह से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं मैं सब करा दूंगा। कहीं से भी क्वेश्चन आए तो एग्जाम में आपके गलत क्वेश्चन ना होने पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 1864 के अंबाला के मुकदमे में पटना के वहाबियों के वकील कौन थे? तो अंबाला में मुकदमा चलाया गया था वहाबियों पर, वहाबियों का, पटना के वहाबियों का, उसके वकील कौन थे? ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो याद रखना फ्लाइडेन थे, ये अंग्रेज थे, यही जो है वहाबियों के वकील थे, जहां मुकदमा अंबाला अर्थात हरियाणा में चलाया गया था। ठीक है, इस क्वेश्चन आपका, किस गवर्नर जनरल ने अठारह सौ चौरासी में शेष बचे वहाबी कैदियों की रिहाई करवाया था? तो ये किसने करवाया था? तो याद रखना लॉर्ड रिपन ने कराया था। तो अठारह सौ चौरासी में लॉर्ड रिपन भारत के कौन थे? वायसराय थे। इन्होंने जो है वहाबियों को कैदियों कैद से रिहाई करवाया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। और लॉर्ड रिपन ने ही जो है क्या काम किया था? तो लॉर्ड रिपन ने ही जो है स्वयं शासन की शुरुआत कराई थी। इन्हीं के समय में हंटर कमीशन आया था। इन्होंने जो है वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट को समाप्त कर दिया था, भारतीयों की परीक्षा की उम्र को बढ़ा दिया था। तो ये सारे अच्छे काम कौन किया था? लॉर्ड रिपन ने। तो जो वहाबी कैदियों थे उनको भी जेल से इन्होंने ही छोड़ा था। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, वहाबी आंदोलन के जो प्रेरणा थे, जनक थे सैयद अहमद जो है शहीद, इनको हम राय, इनको राय मतलब रायबरेली रहने वाले थे, तो इनको बरेलवी भी कहते थे। याद रखना कि इस संबंध में कौन सा कथन सही है। पहला है उनका, इनका जन्म सत्रह सौ छियासी में रायबरेली में हुआ था, बिल्कुल सही है। इन्होंने अठारह सौ इक्कीस में पटना की यात्रा की थी, बिल्कुल सही है। अठारह सौ इकतीस में सिखों के विरुद्ध लड़ते हुए ये मारे गए थे, ये भी बिल्कुल सही हो जाएगा। और इनकी मृत्यु बालाकोट के युद्ध में हुई थी, बिल्कुल सही हो जाएगा। तो बालाकोट कहाँ है? पाकिस्तान में, वहीं पर सिखों के साथ युद्ध हुआ था। कब? अठारह सौ इकतीस में, जहाँ पर सैयद अहमद की डेथ हो गई थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। इसमें चारों ऑप्शन क्या हो जाएंगे? सही हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका, वहाबियों को अंग्रेजों ने पराजित कब किया था? तो वहाबियों को अंग्रेजों ने किस मतलब कब पराजित किया था? तो तीन युद्ध में पराजित किया था। पहला है अठारह सौ बावन के युद्ध में, अठारह सौ अट्ठावन में और अठारह सौ तिरसठ में, तीनों युद्ध में अंग्रेजों ने पराजित किया था वहाबियों को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वहाबी नेताओं में किसको उम्र कैद और काला पानी की सजा हुई थी? ठीक है, तो याद रखना अब्दुल रहीम को जो है याहिमा याहिया अली को और अहमदुल्ला सबको जो है काला पानी और या उम्र कैद की सजा हुई थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आपका, पटना स्थित वहाबियों का केंद्र क्या कहलाता था? तो जो पटना स्थित वहाबियों का केंद्र था उसको कहते क्या थे? जो है काफिला कहते थे। इसका आंसर ए हो जाएगा। यह भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है कि पटना में जो वहाबियों का केंद्र था उसे नाम क्या दिया जाता था? तो उसे हम काफिला कहते थे। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, संथाल विद्रोह के नेता थे कौन? तो संथाल विद्रोह के नेता कौन थे? तो उसके नेता थे सिद्धू और कान्हू थे। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, मैंने सारे जो है विद्रोह को पढ़ा दिया है, उसका वीडियो आपको जो है दो दिन पहले ही मैंने वीडियो कराया, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। ठीक है, और उसका मैं एमसीक्यू करा रहा था, जो टॉपिक मैं पढ़ाऊंगा उसका एमसीक्यू मैं जरूर कराऊंगा, जिससे दो तरीके से, से आपकी तैयारी पूरी हो जाए। नेक्स्ट आपका संथाल विद्रोह जो हुआ था ये जो है कब हुआ था? तो अठारह सौ पचपन से सत्तावन तक चला था, छप्पन लिखा होता लेकिन सत्तावन तक जो ये समाप्त होते तक गया था। का फैलाव था कहाँ पर? तो इसका फैलाव कहाँ पर था? तो याद रखना इसका जो है फैलाव जो है ये था आपका वर्धमान से लेकर के भागलपुर तक। तो वर्धमान मतलब ये हो गया आपका पश्चिम बंगाल में राजमहल की पहाड़ी से लेकर के और भागलपुर तक ये जो है इसका पूरा विस्तार था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका जो है सी हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका, किस विद्रोह के बाद भागलपुर पर, जो है प्रमंडल के अंतर्गत संथाल परगना जिले का गठन किया गया था? तो ये याद रखना किसके विद्रोह के बाद, तो संथाल विद्रोह के बाद जो है पर एक जो है संथाल परगना बनाया गया था। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका 1855 में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? ये किसको हराया था? तो मेजर बारो को हराया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। ठीक है। नेक्स्ट आपका, निम्न में से संथाल विद्रोह कब हुआ था? तो इस संथाल विद्रोह कब हुआ था? तो 1855 से 56 तक हुआ था, लेकिन उसका विस्तार किसी किसी किताब में सत्तावन मिलता है, लेकिन 55 और 56 ये मेन था, सत्तावन तक उसका विस्तार गया था। ठीक है, समाप्त होते होते तक। नेक्स्ट है आपका, उस क्षेत्र की पहचान कीजिए जहां संथालों ने 1855-56 में अपनी सरकार की घोषणा की थी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि संथालों ने अपना, अपनी सरकार कहाँ बनाई थी? तो अपनी सरकार बनाई थी भागलपुर और राजमहल के क्षेत्र में बनाई थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ईस्ट इंडिया कंपनी ने राजा जयनाथ सिंह के स्थान पर किसे राजा बनाया था? तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो है राजा जय नाथ सिंह के स्थान पर किसको बनाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका गोपाल राय को बनाया था। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अंग्रेजों ने चेरो विद्रोह के समर्थक राजा गोपाल राय को बंदी बना करके जो है वनगंज कहाँ की जेल में डाल दिया गया था? तो याद रखना उनको किस जेल में डाला गया था? पटना के जेल में डाला गया था। और गोपाल राय का संबंध किससे है? चेरो के विद्रोह से है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका उलगुलान विद्रोह किससे संबंधित है? आपको पता होगा, ये बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। तो याद रखना बिरसा मुंडा को, तो मुंडा जो विद्रोह हुआ था उसको जो है उलगुलान विद्रोह भी कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका बिरसा मुंडा के गुरु कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है। तो बिरसा मुंडा के जो गुरु थे उनका क्या नाम था? तो उनका नाम था आनंद पांडे नाम था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, श्री बिरसा कहाँ के रहने वाले थे? तो ये तमार के रहने वाले थे। तो तमार एक थाना था, लेकिन उस किस, अगर पूछा जाए किस गांव के रहने वाले थे, तो उस गांव का नाम था चलकद नाम था, ये वहीं के रहने वाले थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए हो जाएगा। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस जनजातीय नेता को उनके अनुयायी उन्हें भगवान, धरती आभा या जो है विश्व पिता या का अवतार या नया पैगंबर मानते थे? तो बिरसा मुंडा को मानते थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए हो जाएगा। और ये कुछ समय के लिए ईसाई धर्म को भी इन्होंने अपनाया था, जर्मन मिशनरियों के प्रभाव में आके। मैंने वीडियो में पूरी बात बताई थी आप लोगों को। और इन्होंने पैगंबर की उपाधि भी लिया था। इन्हें विश्व पिता का अवतार कहा जाता है, इन्हें धरती आभा भी कहते हैं। इस सारे नाम को अच्छे से याद रखना, क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका बिरसा मुंडा को 24 अगस्त अठारह सौ पंचानवे को चलकद से किसने गिरफ्तार किया था? तो चलकद इनका गांव था, वहीं से इनको गिरफ्तार किया गया था। तो इनको जब गिरफ्तार किया गया था तो किसने गिरफ्तार किया था, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो श्री मेयर्स ने गिरफ्तार किया था। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, ये सब क्वेश्चन आए हुए हैं और आ सकते हैं भविष्य में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बिरसा मुंडा ने अपने किस विश्वस्त सहयोगी को लोगों की भर्ती और सैन्य प्रशिक्षण का कार्य सौंपा था? तो लोगों को जो भर्ती करना था अपने संगठन में और सैन्य प्रशिक्षण देने का काम बिरसा मुंडा ने किसको सौंपा था? तो ये काम उन्होंने किसको सौंपा था? गया मुंडा को सौंपा था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आपका बिरसा मुंडा का लक्ष्य क्या था? तो बिरसा मुंडा का जो लक्ष्य था वो आंतरिक शुद्धि था, विदेशी राज की समाप्ति भी था और ब्रिटिश समर्थक जमींदारों से मुक्ति भी था, तीनों था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, बिहार में नोनिया विद्रोह जो हुआ था 1770 से और अस जो है 1800 के बीच में हुआ था, या किससे जो है संबंधित है, ये किससे संबंधित है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका संबंध किससे है? सोरा उत्पादन से है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए हो जाएगा। तो नोनिया विद्रोह का संबंध सोरा उत्पादन से, और सोरा उत्पादन के लिए बिहार को उस समय जाना जाता था। नेक्स्ट है आपका, 1856 में बिहार के किस क्षेत्र में लोटा विद्रोह हुआ था? तो ये मुजफ्फरपुर के क्षेत्र में लोटा विद्रोह हुआ था, क्योंकि यहाँ पर पहले से जो वहाँ के कैदी थे मुजफ्फरपुर जेल के, उनको जो है पीतल का लोटा देते थे, लेकिन उसके स्थान पर मिट्टी का लोटा देने लगे, इसलिए वहाँ के लोगों ने क्या कर दिया था, विद्रोह कर दिया था। तो मुजफ्फरपुर में कौन सा विद्रोह हुआ था? लोटा विद्रोह हुआ था। याद रखना, ये भी क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आपका, बिहार में खरवार विद्रोह किसके जो है विरोध में किया गया था? तो बिहार में खरवार जनजाति पाई जाती है और खरवार विद्रोह जो है किसके जो है विरोध में किया गया, ये भी क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? भू राजस्व व्यवस्था के कारण, राजस्व में वृद्धि होने के कारण जो है खरवार विद्रोह हुआ था। नेक्स्ट आपका, बिहार का चौरी विद्रोह किस वर्ष हुआ था? तो बिहार में चौरी विद्रोह कब हुआ था? तो जो है 1798 में हुआ था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अठारह सौ छियासठ सड़सठ जो है 1866-67 के नील खेतिहरों, मतलब नील के जो किसान थे, ने बिहार में हुए विद्रोह के क्षेत्र की पहचान कीजिए। तो विद्रोह में जो हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो याद रखना ये चंपारण में हुआ था। कब? तो 1866-67 में नील के किसानों ने भी विद्रोह उस समय भी किया था, चंपारण में ही। ठीक है, नेक्स्ट आपका मुंगेर का बहिया ताल विद्रोह का उद्देश्य क्या था? तो ये भी पूछा जा सकता है कि बहिया ताल विद्रोह कहाँ हुआ था, तो याद रखना ये मुंगेर में हुआ था। तो इसका उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य था कास्त बकास्त भूमि की वापस जो है वापसी की मांग की गई थी। तो बकास्त भूमि की वापसी की मांग करने के लिए ही जो है जो है कौन सा विद्रोह हुआ था? तो बहिया ताल विद्रोह कहाँ हुआ था? मुंगेर में। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। ये क्वेश्चन आया भी हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बिहार का कौन सा क्षेत्र 1770-71 में सन्यासी विद्रोह का केंद्र था? तो सन्यासी विद्रोह कब हुआ था? 70-71 में शुरू हुआ था और ये 1800 ईस्वी तक चला था। तो इसका प्रमुख केंद्र कौन था? केंद्र पूछते हैं, नेता पूछते हैं, कारण पूछते हैं। तो इसका प्रमुख केंद्र था आपका पूर्णिया था। पूर्णिया के बिहार मतलब बिहार के पूर्णिया में जो है जो है सन्यासी विद्रोह का केंद्र था। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बिहार में नोनिया विद्रोह जो 1770 और 1800 के मध्य हुआ मतलब हुई थी के दौरान निम्न में से कौन सा जिला प्रभावित हुआ था? तो सारण भी हुआ था, पूर्णिया भी हुआ था और वैशाली भी हुआ था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। इन सारे केंद्रों पर नोनिया जो है सोरा का उत्पादन करते थे और ये सारा क्षेत्र सो, सोरा के लिए प्रसिद्ध भी था, ये भी याद रखना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा। इसके सारे आंसर सही हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तमाड़ विद्रोह का संबंध किस जनजाति से स, मतलब समूह से संबंधित है? तो तमाड़ विद्रोह का संबंध किससे है? तो ये उरांव जनजाति से है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बिहार में हुए निम्न जनजातीय विद्रोह के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो सत्य है या नहीं ये पूछा जा गया है। कूट के प्रयोग से सही विकल्प का चयन करना है। पहला है, कोल विद्रोह का क्षेत्र छोटा नागपुर का पठार का क्षेत्र था, उस क्षेत्र में पलामू, सिंहभूमि और मान भूमि था, बिल्कुल सही है। छोटा नागपुर के जनजातीय समाज ने सिंहभूमि के राजा जगन्नाथ सिंह के नेतृत्व में भूमि और उपज में कर बढ़ोतरी में विद्रोह किया था। तो याद रखना ये जो है हो विद्रोह संबंधित है, कोल विद्रोह संबंधित नहीं है। विद्रोह के नेतृत्वकर्ता बुद्धो भगत सिंह और राय और जो है सूर्या मुंडा थे, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका जो है केवल दो हो जाएगा जो गलत है, बाकी एक और तीन क्या है सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका भूमिज विद्रोह के नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो भूमि जो विद्रोह हुआ था इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा गंगा नारायण थे। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका 1855-56 ईस्वी में संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? सिद्धू और कान्हू ने किया था। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट आपका संथाल विद्रोह से जुड़े हुए तथ्य दिए गए हैं, इनमें से कौन सा कथन सत्य है, इसकी हमें यहाँ पर क्या करनी है, पहचान करनी है। पहला है आपका संथाल विद्रोह का मूल कारण जनजातीय परंपराओं और प्राचीन मूल्यों में हस्तक्षेप था, गलत हो जाएगा। संथाल विद्रोह का मुख्य कारण था जो है भू राजस्व व्यवस्था में बढ़ोतरी करना। दूसरा, 1855-56 में संथालों ने अपनी समानांतर सरकार की घोषणा की भागलपुर और राजमहल के क्षेत्र में, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। तो याद रखना राजमहल और जो है भागलपुर के क्षेत्र में इन्होंने ही सरकार स्थापित किया था। सिद्धू को अगस्त 1855 को जो है पंचकठिया नामक स्थान पर एक बरगद के पेड़ पर लटका दिया गया था, ये भी बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका जो है 2 और 3 सही है, ठीक है, बल्कि जो आपका एक गलत हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, किस आंदोलन को जो है सफाहार आंदोलन भी कहा जाता है? तो ये किसको कहते हैं? तो जो है खैरवार विद्रोह को कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ताना भगत आंदोलन के संदर्भ में दिए गए कथनों पर विचार करें और कूट के माध्यम से सही उत्तर का चयन करें और इसमें कौन सा मतलब उत्तर सही है इसकी पहचान करें। पहला आपका 1813-14 में यह आंदोलन जो है उरांव, मुंडा और संथाल जनजातियों द्वारा सम्मिलित रूप से किया गया था। तो याद रखना जो ताना भगत आंदोलन था इसमें तीन जो है जनजातियां थी, कौन कौन सी? उरांव, मुंडा और संथाल, तीनों ने मिलकर किया था। तो ये आपका सही हो जाएगा। इसका नेतृत्व जो है जत्रा भगत ने किया था, ये भी बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अन्य नेता जो है देबिया, माया और सिब्बू थे, ये भी बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए हो जाएगा। तो तीनों को मिला करके उसे हम ताना भगत आंदोलन कहते हैं। इसको आप लोग अच्छे से कहीं नोट कर लेना, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नोनिया विद्रोह के संदर्भ में दिए गए कथनों पर विचार करें और कोट्स के माध्यम से सही उत्तर का चयन करना है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? पहला, यह विद्रोह शाहाबाद, गया, पटना और भागलपुर में जो है 1700 से लेकर 1800 ईस्वी के बीच लड़ा गया था, गलत हो जाएगा। ये 1770 से लेकर के 1800 के बीच में हुआ था और ये कहाँ हुआ था? तो ये सारण में, पूर्णिया में क्षेत्र में हुआ था, गया भागलपुर क्षेत्र में हुआ ही नहीं था। पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा। यह किसके लिए हुआ था? तो आपको पता होगा सोरा के लिए। इसका मुख्य कारण सोरा उत्पादन का उचित मूल्य उत्पादकों को ना मिलना था, यही इसका आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, जो आपका इसमें सही है। तो यह याद रखना, जनजातीय विद्रोह से मैंने 50 क्वेश्चन बिहार स्पेशल का मैंने करा दिया है। इसी तरह के आपको लगातार सारे टॉपिक मिलते रहेंगे, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। Okay, thank you.